नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Local18, मैं आपके साथ विनय अग्निहोत्री। आज मैं भोपाल की आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलाना चाहता हूं जो कि अपना एक एनजीओ चलाते हैं, कई ज़रूरतमंदों की मदद करते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, लिखाते हैं और अपनी जो फ्री ड्राइव भी चलाते हैं। आइए बात करते हैं। विकास मेवाड़ा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आपने जो ये विकास फाउंडेशन आप जो एनजीओ चलाते हैं, इसके बारे में कुछ बताएंगे? आपने कैसे इसको जो है अपनी स्थापना की इसकी?
अ, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि समाज सेवा में बचपन से ही मेरी दिलचस्पी रही है। जब मैं छोटा था, 10वीं में था लगभग मैं, तब मैं जब अपने गांव से निकलता था तो मैं वहाँ पर छोटे बच्चों को देखता था जो स्कूल नहीं जाते थे या इनके पेरेंट्स उनको पढ़ा नहीं पाते थे, या ऐसे बुज़ुर्ग जिनके बच्चे नहीं हैं, तो ऐसे देख के लगता था कि इन लोगों के लिए कुछ किया जाए। तो जब मैं 11th-12th में था, मैं कुछ एनजीओ से जुड़ा, फिर वहाँ पे मैंने एजुकेशन प्रोग्राम्स हम लोगों करते थे, जो स्लम्स एरिया है, बस्तियों में जाते थे हम लोग, वहाँ पर उनको पढ़ाते थे। फिर धीरे-धीरे जब मैं कॉलेज में आया तो मैंने फिर लगा कि नहीं यार कि क्यों ना अपनी एक संस्था स्टार्ट की जाए, क्योंकि जब हम किसी और संस्था के साथ हम कार्य करते हैं तो हम कहीं ना कहीं हम उसमें स्वतंत्र नहीं नहीं रहते, क्योंकि ऊपर से दबाव रहता है कि नहीं आपको तो इस तरीके से कार्य करना है। तो फिर मैंने अपनी संस्था को स्टार्ट किया। फिर अभी लगभग मुझे 3 वर्ष हो गए हैं, मैंने 2021 में अपनी संस्था को मैंने स्टार्ट किया था, अभी उसमें कार्य कर रहा हूँ।
तो आप अपनी संस्था में बताएंगे आप जो है क्या क्या काम करते हैं, सोशल वर्कर, इसे बताएं कुछ।
मैं अपनी संस्था में महिलाओं को लेके काम करता हूँ, हाइजीन को लेकर, बच्चों को लेके काम करता हूँ उनकी शिक्षा के लिए, और युवाओं के लिए हम इंटरप्रेन्योरशिप को लेके काम करते हैं। पर्यावरण में हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक और उससे रिलेटेड चीज़ों पे हम लोग काम करते हैं।
आपने 2021 की बात की कि आपकी जो संस्था थी आपने 2021 में इसको जो इस्टेब्लिश किया, तो 2021 में कोरोना काल भी, उस कोरोना की भी लहर थी, शहर में मास्क लगाना अभियान भी चल रहा था, इस बारे में आप कुछ बताएंगे आपने क्या क्या काम किया उस समय?
कोविड में हम बहुत ज़्यादा सक्रिय थे, हमारी टीम बहुत ज़्यादा सक्रिय थी, हमारे सारे वॉलंटियर्स उन्होंने बहुत ज़्यादा इसमें काम किया। हम कोविड में हम लोग निकलते थे, हम सड़कों पे जाते थे, लोगों को मास्क बांटते थे, उनको अवेयर करते थे कि आप मास्क लगाइए, जैसे गाड़ियों से लोग जा रहे हैं तो हम उनको रोकते थे, जिसमें हमारे भोपाल की पुलिस ने भी हमारा काफ़ी सहयोग किया था उन लोगों ने। तो और हम फूड को लेके भी हमने किया, हम घर घर जाके राशन हम लोगों के लिए पहुंचाते थे। और एक हमारा बहुत बड़ा चैन था Madhya Pradesh में, जिसको जिससे हम ब्लड लोगों को ईज़िली हम लोग अवेलेबल कराते थे। हमारे कॉन्टैक्ट्स पूरे Madhya Pradesh में ग्रुप हम लोगों ने इस्टेब्लिश कर दिया था, जिससे हम ब्लड लोगों तक पहुंचाते थे उसको।
आपने एजुकेशन की बात की, बताएंगे आप बच्चों को किस तरह की एजुकेशन देखते थे, आप कहाँ पे जाते थे, बच्चों को क्या पढ़ाते लिखाते, इसके बारे में बताएंगे कुछ?
जी, हमने एजुकेशन प्रोग्राम्स बनाए थे, थ्री थ्री मंथ्स के, हम 3 महीने के एजुकेशन प्रोग्राम्स बनाते थे और उसमें बच्चों को सैटरडे संडे पढ़ाते थे या वीकली हम बच्चों को पढ़ाते थे। तो इस तरीके से हम शिक्षा के क्षेत्र में बच्चों के लिए हम लोग कार्य करते थे। और जैसे स्टेशनरी, पेन, पेंसिल, कॉपी, किताब और वो सब भी हम उनको देते थे ताकि उनको सुविधा हो पढ़ाई करने में सारी चीज़ें।
तो इसको जो है काम करने में कभी जो है फाइनेंशियल भी प्रॉब्लम आती है, हमारे पास जो उतने जो है मेन पावर्स भी होने चाहिए। तो आप जो बताएंगे आपके पास कितने अभी कितने लोग हैं जो आपके साथ इस आपके एनजीओ में जुड़े हुए हैं, और आपकी फंडिंग की बात करूँ तो फंडिंग के बारे में बताएंगे कुछ?
लगभग मेरे एनजीओ में 200 से 250 बस वॉलंटियर्स हैं हमारे, जो युवा हैं वही वॉलंटियर्स हैं। और फंडिंग का ऐसा है कि हम थोड़ी बहुत क्राउड फंडिंग करते हैं हम लोगों से जो हमारे परिचित हैं, आस-पास पड़ोस में, समाज में जो लोग रहते हैं। तो वहीं जिसका जो योगदान रहा, किसी ने हमें कॉपी दे दिया, किसी ने पेंसिल दे दिया, किसी ने कपड़े दे दिए, तो इस तरीके से हमारी एनजीओ में फंडिंग होती है। एक समाज, एक सहयोग से ही हमारा जो फाउंडेशन है, ग्राम विकास फाउंडेशन है, वो चलता है। ऐसे हम बाहर से कहीं फंडिंग नहीं लेते, बस समाज से ही हम जो आता है उसी से काम करते हैं हमारी संस्था में।
अगर मैं ग्राम विकास फाउंडेशन की बात करूं कि आपने 2021 में इसको बनाया, अभी तक क्या रिजल्ट्स निकला? आपने कई बच्चों को जो एजुकेशन ड्राइव दी, आपने फूड जो है ड्राइव चलाई, महिलाओं के आपने जो सेनेटरी पैड्स बांटे हैं, तो क्या रिजल्ट रहा ऑल ओवर बात करूँ तो?
सब हमारा रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा रहा। एजुकेशन के क्षेत्र में सबसे बेस्ट रहा। हमने जिन बच्चों को पढ़ाया छः महीने एक महीने, और फिर हमने उनका स्कूल में, आंगनबाड़ी में भी दाखिला कराया और आज भी बच्चे बढ़िया स्कूल में पढ़ रहे हैं, एक अच्छी लाइफ जी रहे हैं। महिला हैं जो सेनेटरी पैड का उपयोग कर रही हैं, जो बस्तियों की नहीं करती थी। तो कहीं ना कहीं हमारे द्वारा किए गए कार्य, हमारी संस्था के द्वारा किए गए समाज में एक समाज को आगे बढ़ाने का ही कार्य कर रहे हैं और उन लोगों को।
Thank you so much.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।